Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास सिक्स का science lesson 14 हम स्टार्ट कर रहे हैं। इस चैप्टर का नाम है बल्ब जलाओ जगमग जगमग। इस चैप्टर से रिलेटेड दो वीडियो अपलोड हो चुका है। दोनों वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड आपको इसके सारे चैप्टर के वीडियोस चाहिए तो सारे चैप्टर के वीडियोस प्लेलिस्ट में अवेलेबल होते हैं। प्लेलिस्ट एक बार चेक कर लिया कीजिए। एंड अदर सब्जेक्ट के भी वीडियोस प्लेलिस्ट में अवेलेबल होते हैं। आप लोग अगर क्लास एट का इंग्लिश या इंग्लिश ग्रामर स्टार्टिंग से पढ़ना चाहते हैं तो इसके लिए मेरे सेकंड चैनल से जुड़ सकते हैं। मेरे सेकंड चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज के वीडियो में हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले हम लोग यहाँ पर कुछ पॉइंट दिए गए हैं, इसको पढ़ेंगे। ये पॉइंट इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। पहला पॉइंट है, सेल के दो सिरे यानी कि ध्रुव होते हैं, धन ध्रुव एवं ऋण ध्रुव। हमने पढ़ा था कि सेल के दो सिरे होते हैं, धन ध्रुव यानी कि धनात्मक सिरा, ऋण ध्रुव यानी कि ऋणात्मक सिरा। दूसरा पॉइंट है, सेल के एक ध्रुव से तार द्वारा बल्ब और स्विच से होकर दूसरे ध्रुव तक विद्युत धारा प्रवाहित होती है, तब इसे परिपथ का पूरा होना कहते हैं। हमने यहाँ पर परिपथ के बारे में पढ़ा था। बल्ब तक विद्युत धारा तार से पहुँचती है, सेल से तार में, तार से बल्ब में और फिर बल्ब में से होकर तार के ही जरिए सेल के दूसरे सिरे तक। धारा के प्रवाहित होने का यह पूरा चक्कर लगता है। विद्युत धारा के आने जाने के इस चक्कर को परिपथ यानी कि सर्किट कहते हैं। इस चित्र के द्वारा विद्युत परिपथ को समझाया गया है। यहाँ पर बैटरी है, बैटरी का एक सिरा जो कि उठा हुआ रहता है इसको धनात्मक सिरा कहते हैं और चपटे सिरे को ऋणात्मक सिरा कहते हैं। यहाँ पर विद्युत धारा सेल से तार में प्रवाहित हो रही है और फिर तार से बल्ब में, फिर बल्ब में से होकर तार के ही जरिए सेल के दूसरे सिरे तक धारा प्रवाहित हो रही है। तो इस पूरे परिपथ को, इस पूरे चक्कर को हम कहते हैं विद्युत परिपथ यानी कि विद्युत सर्किट। विद्युत परिपथ पूरा होता है तो बल्ब जलता है, विद्युत परिपथ अधूरा रह जाता है तो बल्ब नहीं जलता है। मान लीजिए कि यहाँ पर अगर दोनों में से कोई भी तार टूटा हुआ हो तो विद्युत परिपथ पूरा नहीं हो पाएगा, तब बल्ब नहीं जलेगा। चलिए हम लोग आगे का पॉइंट देखते हैं। बल्ब का आविष्कार, बल्ब का आविष्कार थॉमस अल्वा एडिसन ने किया था। इसको भी हम लोगों ने पढ़ा था पिछले वीडियो में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, बिजली का बल्ब सबसे पहले बनाने का श्रेय एडिसन को जाता है। एडिसन का पूरा नाम है Thomas Alva Edison. Next point है, आजकल बल्बों के फिलामेंट यानी कि कुंडल, फिलामेंट को ही बोलते हैं कुंडल। आजकल बल्बों के फिलामेंट टंगस्टन के बने होते हैं। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, निम्न वस्तुओं में बिजली का चालक है। चार ऑप्शन यहाँ पर हैं, लकड़ी, कागज, प्लास्टिक, लोहा।
बिजली का चालक के बारे में यहाँ पे पूछ रहा है, मतलब जिस चीज़ में से विद्युत धारा प्रवाहित हो सकती है वो चीज़ या फिर वो वस्तु बिजली का चालक यानी विद्युत चालक कहा जाएगा। लकड़ी, कागज़ और प्लास्टिक, इन तीनों में से बिजली की धारा प्रवाहित नहीं हो सकती, तो ये क्या हो गया? कुचालक। और लोहा विद्युत का चालक होगा क्योंकि लोहे में से विद्युत धारा प्रवाहित हो सकती है। बल्ब के आविष्कारक थे, चार ऑप्शन हैं, James Watt, Edison, Graham Bell, Jahangir Bhabha. तो इसका आंसर हो जाएगा एडिसन। नेक्स्ट है, बल्ब की कुंडली किस धातु की बनी होती है? कुंडली यानी कि कुंडल यानी कि फिलामेंट। चार ऑप्शन है, लोहा, पीतल, टंगस्टन या स्टील। हमने यहाँ पर पढ़ा था कि फिलामेंट टंगस्टन के बने होते हैं, इसका आंसर हो जाएगा टंगस्टन। हवा है बिजली का चालक, बिजली का कुचालक, कभी चालक कभी कुचालक, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा बिजली का कुचालक। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला स्टेटमेंट है, जब विद्युत धारा सेल के एक सिरे से तार व बल्ब से होते हुए सेल के दूसरे सिरे तक प्रवाहित होती है तो इस चक्कर को डैश कहते हैं। इस चक्कर को कहते हैं परिपथ। परिपथ। किसी वस्तु को विद्युत परिपथ में जोड़ने पर बल्ब जल उठता है तो इस वस्तु को विद्युत का डैश कहते हैं। इसका आंसर हो जाएगा चालक। नेक्स्ट है, ऐसी चीज़ें जिनको सर्किट में जोड़ने पर बल्ब नहीं जलता है इन्हें डैश कहा जाता है। तो ऐसी चीज़ों को क्या कहेंगे? कुचालक। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, थर्ड नंबर का क्वेश्चन है, राहुल ने एक नया सेल खरीदा, उसकी घुंडी पर एक प्लास्टिक की सील बनी हुई थी। प्लास्टिक की सील हटाए बिना राहुल ने सेल को टॉर्च में डाला, बताएं राहुल की टॉर्च क्यों नहीं जली? दोस्तों जब आप नई बैटरी खरीदते हैं तो बैटरी के धन सिरे पे यहाँ पर एक प्लास्टिक की सील लगी हुई होती है, तो जब तक आप उस प्लास्टिक की सील को हटाएंगे नहीं तो वो बल्ब नहीं जलता उससे। मतलब अगर आप प्लास्टिक की सील हटाए बिना बैटरी को टॉर्च में लगाएंगे तो टॉर्च नहीं जलेगा, क्योंकि प्लास्टिक विद्युत का कुचालक होती है, उनमें से विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हो सकती है, जिसकी वजह से बल्ब नहीं जलता है। तो चलिए हम लोग इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर होगा, बल्ब नहीं जलने का मुख्य कारण था कि राहुल ने सेल से प्लास्टिक की सील नहीं हटाई। प्लास्टिक विद्युत का कुचालक है, इसलिए बल्ब नहीं जला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बल्ब के अंदर का कुंडल टूटने के कारण जब बल्ब फ्यूज हो जाता है तो बताएं तब बल्ब क्यों नहीं जलता है? इसका आंसर होगा, बल्ब के अंदर का कुंडल टूटने के कारण बल्ब नहीं जलता है क्योंकि कुंडल के तार पर एक सिरा अंदर ही अंदर घुंडी से जुड़ा होता है, इसलिए एक सिरा टूटने से विद्युत धारा प्रवाहित होना बंद हो जाता है, तब बल्ब नहीं जलता है।
यहाँ टॉर्च के बल्ब का चित्र दिया गया है। ये फिलामेंट है। फिलामेंट अगर बीच से टूट जाएगा तो बल्ब नहीं जलता है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि फिलामेंट से दो सिरा जुड़ा हुआ होता है, एक चूड़ी से और एक कुंडल से। तो जब तक इसके रास्ते में अवरोध यानी कि रुकावटें उत्पन्न नहीं होती है, रुकावटें पैदा नहीं होती है, तब तक बल्ब नहीं जलता है। जब फिलामेंट टूट जाता है तो वो रुकावटें उत्पन्न होना बंद हो जाता है, तो इसलिए बल्ब जल नहीं पाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। किशन के पास एक ही तार था। तार के एक सिरे को उसने अपने बल्ब के चूड़ी पर कसा और दूसरा सिरा सेल पर दबाया। फिर एक स्टील के डिब्बे पर सेल और बल्ब को दबाकर इस तरह रखा कि उसका बल्ब जल उठा। अपनी कॉपी में चित्र बनाकर समझाएं कि एक ही तार से उसका परिपथ कैसे पूरा हो गया। तो मैंने यहाँ पर एक चित्र बनाया है। ये है एक स्टील का डब्बा, ये है सेल जिसको हम बैटरी कहते हैं, और ये है बल्ब। तार का एक सिरा बल्ब की चूड़ी पर जोड़ा गया है और दूसरा सिरा सेल के सिरे पर दबाया गया है। तो विद्युत धारा सेल से होते हुए तार में, तार से होते हुए बल्ब में जा रही है, तो इसलिए इसका बल्ब जल उठता है। मतलब विद्युत परिपथ पूरा हो जाता है तो बल्ब जल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने शब्दों में समझाएं कि बल्ब में रोशनी कैसे होती है। इसका आंसर होगा, बल्ब का फिलामेंट काफ़ी पतला होता है। जब इससे विद्युत धारा बहती है तो धारा के पथ में काफ़ी रुकावटें होती है, जिससे फिलामेंट गर्म होकर जल उठता है। यह जलकर रोशनी पैदा करती है। तो यहाँ पर जो हमने क्वेश्चन पढ़ा था कि बल्ब के अंदर जो कुंडल होता है, कुंडल टूट जाने के कारण बल्ब नहीं जलता है। इसका यही कारण है कि जब हम स्विच ऑन करते हैं, बल्ब जलाते हैं, तो उसमें से विद्युत धारा प्रवाहित होती है, विद्युत धारा जाती है, लेकिन धारा के पथ में यानी धारा के रास्ते में रुकावट पैदा नहीं होती है, जिससे कि फिलामेंट गर्म नहीं हो पाता है, इसलिए बल्ब जल नहीं पाता है। दोस्तों आज का वीडियो यहाँ पर कंप्लीट होता है एंड हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे। ये वीडियो अगर हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए।